नमस्ते दोस्तों, फिर से एक नई रेसिपी के संग आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सा रेसिपी आप सबके संग शेयर करने वाली हूँ। दोस्तों, आप सबसे एक विनती है कि पूरा रेसिपी को ज़रूर देखना। ये रेसिपी बनाने के लिए ज़्यादा कोई चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों से बन जाएगा और इसको बनाना बहुत ही इजी है। आप इसको एक बार बना के एक दो हफ्ता तक रख सकते हो स्टोर करके। तो चले दोस्तों, रेसिपी को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एक मिक्सर जार ले लिए है और इसमें एक कटोरी जितना सूजी लिए है। ये मोटे वाले सूजी है। सूजी को पहले थोड़ा पाउडर बना लेंगे एक बार चला के। तो देख सकते हो दोस्तों, सूजी का जो है हमारा पाउडर अच्छे से बन गया है। इस रेसिपी को अच्छे से बनाने के लिए सूजी को पहले पाउडर बना लेना है, इससे ये रेसिपी बहुत ही अच्छे बनेंगे। तो मैंने एक मिक्सिंग बॉल ले लिए है। मिक्सिंग बॉल के अंदर सूजी का पाउडर को निकाल लेंगे और उसी कटोरी के मेज़रमेंट करके एक कटोरी सूजी लिए थे इसलिए एक कटोरी जितना मैदा डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और एक छोटा चम्मच चीनी डाल देंगे। उसी के साथ एक छोटा चम्मच अजवाइन को हाथ में थोड़ा क्रश करके दे देंगे, इससे हमारे रेसिपी में बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। और आधा छोटा चम्मच काला जीरा यानी कलौंजी दे देंगे, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स दे देंगे, आधा छोटा चम्मच जितना आप तीखा अपने स्वाद अनुसार देना। और यहाँ पे थोड़ा सा कस्तूरी मेथी को हाथ में क्रश करके दे देंगे। आपके पास कस्तूरी मेथी ना रहे तो आप चाहो तो धनिया पत्ता को भी काट के दे सकते हो। दो चम्मच जितना तेल डाल देंगे। पहले सबको अच्छे से मिला देंगे और दो से तीन मिनट इसको अच्छे से मिक्स करके मयाम दे देंगे। अच्छे से मयाम देने के वजह से हमारा रेसिपी जो बनेगा ना बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनेगा और लॉन्ग टाइम तक आप इसको स्टोर करके रख पाओगे। तो मयाम देते देते जब देखोगा इसका मुट्ठी बन रहा है तो आप समझोगे इसका मयाम एकदम परफेक्ट है। तो अभी यहाँ पे रूम टेम्परेचर वाला थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और अच्छे से एक डो बना लेंगे। दोस्तों, इस तरह से बनाने से हमारा रेसिपी जो बनेगा ना बहुत ही खाने में टेस्टी लगेगा। तो अभी देख सकते हो हमारा डो अच्छे से बन गया है। इसमें ज़्यादा पानी नहीं देना है और ज़्यादा इसको टाइट भी नहीं करना है, क्योंकि सूजी जो है ना वो बाद में और भी टाइट हो जाएगा, तो इसलिए इसको थोड़ा नरम ही डो लगाना है। तो यहाँ पे हमारा डो जो है एकदम परफेक्ट हो गया है। तो इसको अभी ढक के पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। इससे हमारा चीनी जो है पिघल जाएगा, सूजी जो है एक्स्ट्रा मॉइस्चर भी सोख लेगा। तो पाँच मिनट के बाद देखो चीनी पिघल गया है और सूजी जो है थोड़ा नरम हो गया है और एक्स्ट्रा मॉइस्चर को भी सोख लिया है। दोबारा फिर से डो के एक बार अच्छे से मसल लेंगे और इसमें से छोटा-छोटा करके लेची काट लेंगे और एक एक लेची को हाथ में लेते हुए अच्छे से गोल करके इसको चपटा कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे सारे लेची को मैं चपटा कर लिए हूँ। अभी इस टाइप का एक कद्दूकस ले लिया है। कद्दूकस के ऊपर थोड़ा सा तेल अच्छे से लगा देंगे ताकि हमारा रेसिपी जो बनाएंगे ना वो चिपकेगा नहीं।
अभी कद्दूकस के ऊपर एक लोई को लेके इस टाइप का बेल लेंगे। थोड़ा धीरे धीरे बेलना है और अच्छे से इसको बेल लेंगे। तो देख सकते हो दोस्तों, इसको अच्छे से हमारा बेलना हो गया है और इसका डिज़ाइन देख सकते हो कितना सुंदर, कितना प्यारा आया है। दोस्तों, आप भी घर में इसी तरह एक बार ज़रूर बनाना और कैसा बना है मुझे कमेंट करके बताना। तो इसी तरह से मैं सारे लोई को बेल लेंगे और इस टाइप का अच्छे से सारे लोई को बेल के बना लेंगे। तो देखो दोस्तों, ये भी बन गया है। ये दिखने में जितना सुंदर, खाने में और भी स्वादिष्ट है। आप इसको घर पे एक बार ज़रूर बनाना दोस्तों, बच्चे बड़े सब खुश हो जाएँगे। आप बच्चे को टिफ़िन में भी ये रेसिपी को बना के दे सकते हो या फिर सुबह के चाय में या शाम के चाय में भी इसको बना के सबके संग सर्व करके एंजॉय कर सकते हो। तो देखो दोस्तों, मेरा सारा जो रेसिपी है बन के रेडी हो गया है। ज़्यादा मोटा करके नहीं बेलना है, थोड़ा पतला करके ही बेलेंगे। तो देखो मेरा सारा रेसिपी एकदम परफेक्ट बन के रेडी हो गया है। तो इसको फ्राई करने के लिए मैंने पहले तेल चढ़ा दिए थे गर्म होने के लिए। हाई फ्लेम में तेल को गर्म करने के बाद इसको एकदम लो टू मीडियम फ्लेम में कर देंगे। फिर एक एक करके जितना भी रेसिपी मैंने बना के रखे थे, दो तीन या चार करके दे देंगे। एक सम सब तो नहीं आएगा, जितना आएगा उतना डाल देंगे। और एकदम मीडियम टू लो फ्लेम में सबको तीन से चार मिनट तक उलट पलट करके फ्राई कर लेंगे। साइड से थोड़ा तेल भी इसके ऊपर छिड़क देंगे ताकि हमारा रेसिपी एकदम बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरे बने। तो देख सकते हो दोस्तों धीमे धीमे इसको उलट पलट करके फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद ये थोड़ा गोल्डन लाल हो जाएगा। तो इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि ये ठंडा होने के बाद ना और भी थोड़ा कलर आ जाएगा और थोड़ा क्रिस्पी हो जाएगा। तो इस टाइप का गोल्डन कलर आने के बाद सारे रेसिपी को मैं तेल से निकाल के ले लेंगे। इसी तरह बाकी सारे को भी फ्राई कर लेंगे। तो दोस्तों, ये बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता भी होता है। आप इसको घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो मेरा इसी तरह से सारे रेसिपी को फ्राई करना हो गया है। तो सबको फ्राई करने के बाद मैं एक प्लेट में सबको निकाल के ले लूँगी। तो देखो दोस्तों, ये दिखने में कितना सुंदर लग रहा है। ठंडा होने के बाद इस टाइप का दिखने में हो गया है। तो देखो दोस्तों, कितना प्यारा डिज़ाइन आया है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है। आप इसको एक बार बना के दो तीन हफ्ता तक रख सकते हो और एंजॉय कर सकते हो। दोस्तों, ये रेसिपी कितना क्रिस्पी और कुरकुरे हुआ है, मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हो ये कितना क्रिस्पी हुआ है। दोस्तों, आप भी घर में एक बार ज़रूर बनाना और खा के कैसा लगा है मुझे कमेंट करके बताना। और रेसिपी को लास्ट तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद दोस्तों। अगर रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी।